रिसेंटली Techno Gamerz ने Battle Stars नाम से एक गेम लॉन्च किया जिसने सिर्फ तीन हफ्तों में one million plus downloads and two million players का टारगेट अचीव किया है। एंड उसी को नेक्स्ट लेवल सेलिब्रेट और प्रमोट करने के लिए आज हम इस बड़ी सी कार को कस्टमाइज करके Techno Gamerz को सरप्राइज करेंगे। बट एक कार कस्टमाइज करना कोई इजी टास्क नहीं, इसलिए मैं सबसे पहले प्लानिंग से शुरू करना होगा।
इसी दौरान मैंने एक थ्री स्टेप प्लान बनाया जिसमें स्टेप वन में हम सारी रिसर्च एंड डिजाइनिंग करके जितने भी डिफरेंट रिसोर्सेज चाहिए उन्हें इकट्ठा करेंगे। फिर स्टेप टू में हम कार के चारों तरफ से रैप करके एक जॉइंट थ्री डी लोगो बनाएंगे जो कार के ऊपर जाएगा। एंड सबसे आखिरी स्टेप में हम इस कार को Techno Gamerz के सामने पेश करके उन्हें सरप्राइज करेंगे।
तो हमारी सारी प्लानिंग अब यहाँ पे हो चुकी है। अब टाइम आ चुका है सारे रिसोर्सेज को गैदर करने का, जिसके लिए मैं कई सारे लोगों से एंड कई सारे शॉप्स पे जाऊंगा एंड फिगर आउट करूंगा इस प्लान को कैसे एग्जीक्यूट करना है। एंड उसके बाद हम बढ़ेंगे हमारे स्टेप टू की तरफ, जहां पे हम फाइनल कस्टमाइजेशन का काम शुरू करेंगे। तो अभी हम यहाँ पे एक भैया से मिले हैं, वैसे कई सारे लोगों से मिलने वाले हैं एंड उनकी राय लेंगे इस प्रोजेक्ट के बारे में, इसको कैसे एग्जीक्यूट किया जा सकता है। Because हम जितना ज्यादा प्लानिंग में ध्यान देंगे ना, उतना एग्जीक्यूशन में प्रॉब्लम्स हमें नहीं आएगी एंड स्मूथ एग्जीक्यूशन होगा।
नेक्स्ट हमने एक कार रैपिंग स्टूडियो एंड एक ग्राफिक डिजाइनिंग कंपनी वाले लोगों से बातें की।
तो अब यहाँ पे सारे लोगों से मिल चुका है एंड हमारे प्लान का स्टेप वन खत्म हुआ एंड अब बारी है स्टेप टू यानी कि कस्टमाइजेशन की। एंड यही वो पार्ट है जहाँ पे वीडियो धीरे धीरे और क्रेजी होते जाएगा। इस वीडियो में मेरे को सिर्फ एक ही चीज की सबसे ज्यादा टेंशन है एंड वो है Techno Gamerz तक पहुंचना। एंड इसलिए मैं अभी सबसे पहली चीज ट्राई कर रहा हूँ उनके मैनेजर से कॉन्टेक्ट करने की। तो मैं अभी उनको एक मैसेज भेजने वाला हूँ जिससे हमें पता चलेगा कि क्या ये पॉसिबल हो भी पाएगा या नहीं। I just hope कि लाइक कोई अच्छा सा पॉजिटिव मैसेज आए एंड uh, हमें ये सरप्राइज करने का मौका मिले।
मैंने फिर एक लंबा चौड़ा मैसेज बनाकर उन्हें सेंड कर दिया, बट लकीली वो हमें जानते थे एंड इसलिए हमें ज्यादा वेट नहीं करना पड़ा।
तो लिटरली दस मिनट के अंदर उनके मैनेजर का रिप्लाई आया। लाइक उनका कहना यह है कि अभी तुम इस प्रोजेक्ट को होल्ड पे रख दो because Techno Gamerz को शायद ये पसंद ना आए। तो let's just hope for the best and wait करते हैं थोड़ा टाइम एंड let's see कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स आता है कि।
रिस्पॉन्स का तो पता नहीं, बट हमने बिना कुछ सोचे अपना काम चालू रखा एंड इसलिए कार की मेजरिंग करना शुरू कर दिया।
तो अभी यहाँ पे ये भैया है जो अभी यहाँ पे इस गाड़ी के मेजरमेंट्स ले रहे हैं ताकि हम इसके अराउंड जो रैप होगा उसका डिजाइनिंग का काम शुरू हो सके। ये काम जो है बहुत ज़्यादा परफेक्शन से करना पड़ेगा और बहुत ज़्यादा डिटेलिंग से करना पड़ेगा because ये जितना डिटेलिंग में होगा उतना अच्छा हम डिजाइन कर पाएंगे, तो उतना बढ़िया गाड़ी लगेगी।
कार मेजरमेंट्स के बाद मैंने पोस्टर्स को डिजाइन करना शुरू करा एंड ये काफी फन प्रोसेस था।
तो अभी तक यहाँ पे गाड़ी के जो साइड में रैप्स होते हैं वो रेडी हो चुके हैं डिजाइन होके एंड इसके बाद जो आगे का काम है वो है बोनेट वाला जो सेक्शन है उसको डिजाइन करना है एंड जो बैक ग्लास है उसको डिजाइन करना है। बट अभी के लिए मैं सारा डिजाइन खत्म करता हूँ एंड उसके बाद हम इसको प्रिंट करके रैपिंग का काम शुरू करेंगे।
एंड इस रैप डिजाइनिंग के प्रोसेस में मुझे ऑलमोस्ट दो दिन लग गए।
तो इस प्रोजेक्ट का अब ये तीसरा दिन है और अभी मैंने सारी डिजाइन प्रिंट करने भेज दिया है एंड कल से फाइनली इस पूरे प्रोजेक्ट का मोस्ट इंपॉर्टेंट टास्क रैपिंग शुरू होगा।
तो फाइनली धीरे धीरे इस प्रोजेक्ट की जितनी भी प्लानिंग एंड डिजाइनिंग हमने की है वो कल जाकर रियलिटी में कन्वर्ट होने वाली है। एंड एक तरफ इस चीज की खुशी भी है बट दूसरी तरफ बहुत ज्यादा नर्वसनेस है Because जो हम सरप्राइज करना चाहते हैं उसकी पॉसिबिलिटीज बहुत बहुत ज्यादा दूर है। एक तरफ जहां बहुत ज्यादा टेंशन है, वहां दूसरी तरफ हमारे पोस्टर्स को प्रिंट करते करते एक और दिन निकल गया।
तो आज फाइनल डे, हमारे सारे पोस्टर्स रेडी है एंड अभी कार की रैपिंग शुरू होगी, बट उसके पहले हमें कार को अच्छे से धोना होगा। तो कार अच्छे से वॉश हो गई है एंड इसके वजह से रैपिंग करते वक्त बहुत कम बबल्स फॉर्म होंगे एंड काफी सही फिनिशिंग भी आएगा।
तो ये वो भैया है जो खुद एक रैपिंग प्रोफेशनल है एंड आज इन्हीं की टीम की मदद से हम इस कार को पूरा बदलने वाले हैं। ये काम एक्चुअली बहुत ज्यादा प्रिसीजन और डिटेल से करना पड़ता है, इसलिए इसमें जितना ज्यादा टाइम लगेगा उतना हमारे लिए ही अच्छा होगा। ये पूरा प्रोसेस जिस कार स्टूडियो में हो रहा है वो हमारे दोस्त है जो राजकोट में डिटेलिंग मॉन्स्टर से जाने जाते हैं।
एंड तुम यहाँ पे अपनी गाड़ी पे सिरामिक कोटिंग से लेकर P P F and car wash तक करवा सकते हो। सो इनके एड्रेस का लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
एंड पूरे दिन भर कार पे काम करने के बाद अब रैपिंग खत्म हो चुकी है।
अब बस सिर्फ एक चीज बाकी है एंड वो है उसके ऊपर का थ्री डी लोगो।
एंड उसे बनाने के लिए हमने नेक्स्ट डे थर्मोकोल के कटआउट्स पे लोगो के पोस्टर्स चिपकाए एंड नीचे मैग्नेट्स इंस्टॉल किए ताकि सरप्राइज के वक्त ये कार को अच्छे से होल्ड कर सके।
तो लगातार पांच दिन तक इतने बड़े प्रोजेक्ट पे काम करने के बाद हमारी गाड़ी फुल्ली रेडी हो चुकी है एंड काफी बढ़िया लग रही है। बट ऑनेस्टली बताओ तो मुझे अभी कोई आइडिया नहीं है कि आखिर ये सरप्राइज हो भी पाएगा या नहीं। सो, चार दिन पहले हमने Techno Gamerz के मैनेजर से बात की थी एंड उन्होंने इस प्रोजेक्ट के पीछे प्रॉपर कंफर्मेशन नहीं दिया था, इसलिए मैंने वापस से उनको एक वीडियो मैसेज भेजा है। अब इसी के ऊपर डिपेंडेंट है कि ये सरप्राइज पॉसिबल होगा या नहीं, because इससे उनको एक्चुअल अंदाजा आएगा कि वो कार रियलिटी में कैसे दिखती है। तो हाँ, अब उनके रिप्लाई का वेट करता है। I just hope कि कोई पॉजिटिव रिप्लाई आए।
तो अभी ये दूसरा दिन है एंड अभी तक कोई रिप्लाई नहीं आया उनके मैनेजर से एंड मैं अभी भी वेट कर रहा हूँ। एक प्रॉपर कंफर्मेशन अगर मिलेगा इस सरप्राइज से रिलेटेड तो ही हम इसको आगे लेके जा सकते हैं, वरना हमारी ये जितनी भी मेहनत है वो सारी की सारी हमें just as a dedicated video हमें एंड करनी पड़ेगी, uh, जो कि मैं चाहता तो नहीं हूँ because एक बार वो लेजिट देखेंगे ना तो बहुत बहुत क्रेजी है, मतलब लाइव देखना इस चीज़ को। तो हाँ, अभी वेट करता है रिप्लाई का एंड देखते हैं कब आता है।
अनफॉर्चुनेटली हमें सरप्राइज करने का मौका नहीं मिला, बट Techno Gamerz के लिए एक गेम लॉन्च करना किसी सपने से कम नहीं था। एंड इससे बेटर क्या टाइम होगा इस वीडियो को उनके फैंस एंड उनको डेडिकेट करने का। एंड अगर ये वीडियो Techno Gamerz देख रहे हैं तो मैं चाहता हूं कि तुम कमेंट करो ताकि मुझे पता चले कि ये तुम्हें पसंद आया है या नहीं। बाकी मिलता हूं तुमसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए सब्सक्राइब।